इससे पहले कि आज का सेशन शुरू हो, एक इंपॉर्टेंट सूचना आपके लिए। अब आप मुझे अनअकैडमी पे भी फॉलो कर सकते हैं। मेरा प्रोफाइल है मनीष कुमार के नाम से, यहाँ पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। और अगर मेरे बारे में जानना चाहते हैं तो यहाँ पे वो चीज़ें लिखी हुई है कि मैंने क्या किया है और अभी मैं क्या कर रहा हूँ। मैंने बीटेक कर रखा है सिविल से और अभी तक का पाँच साल का तजुर्बा है टीचिंग में और फिलहाल मैं अभी एनएफआर में भी वर्किंग हूँ, यानी कि इंडियन रेलवे में भी वर्किंग हूँ। काफ़ी लो कॉस्ट में यहाँ पे अच्छे से अच्छे एडुकेटर आपको गाइड करने के लिए है। और यहाँ पे अगर बात करें रेलवे या एसएससी या जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम होता है या एंट्रेंस एग्जाम होता है, उस एग्जाम को क्रैक कराने के लिए इस तरह से यहाँ पे फ़ी स्ट्रक्चर रखा गया है कि कोई भी बंदा आसानी से अफोर्ड कर सकता है। आप देख पे देखेंगे कि बारह महीने का जो सब्सक्रिप्शन चार्ज है वो पाँच हज़ार है, लेकिन अगर आप चौबीस महीने के लिए लेना चाहते हैं, यानी कि दो साल के लिए लेना चाहते हैं, तो वो आपको छः हज़ार पड़ जाएगा। अगर आप मेरा जो प्रोमो कोड है वो यूज करते हैं तब ये आपको और भी लो कॉस्ट में मिल जाएगा, यानी कि आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप ये मेरा प्रोमो कोड यूज करते हैं। देखेंगे कि जो पाँच हज़ार का कोर्स था वो आपको साढ़े चार हज़ार में मिल जाएगा एक साल के लिए। और अगर यहाँ पे देखेंगे बारह मंथ के लिए तो ये आपको छः हज़ार का कोर्स चौवन सौ में मिल जाएगा अगर आप इस प्रोमो कोड को यूज करते हैं। इसका और भी बहुत सारा फीचर है कि यहाँ पे आपको जो भी कोर्स मिलेगा एक स्ट्रक्चर वे में मिलेगा, अच्छे तरीके से कंपाइल किया हुआ रहेगा, कभी भी कहीं भी एक्सेस कर सकते हैं। और यहाँ पे जो टेस्ट सीरीज और क्विजेज होगा वो फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, डाउट सेशन वगैरह रेगुलर आपके लगते रहते हैं।
ज्योग्राफी से जो कुछ जनजाति के प्रश्न पूछे जाते हैं और डिफरेंट टाइप के जो प्रश्न पूछे जाते हैं उसी को अपन देखने की कोशिश करेंगे, ठीक है। ट्रिक के थ्रू याद करने की कोशिश भी करेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा होगा, निम्न में से अगाड़िया जो समुदाय है उसके संदर्भ में चार ऑप्शन दे रखे हैं, कौन सा ऑप्शन आपके सही है। देखिए, आंध्र प्रदेश का परंपरागत ताड़ी निकालने वाला समुदाय को क्या अगाड़िया कहते हैं, या महाराष्ट्र का परंपरागत मत्स्य जो समुदाय है यानी कि मत्स्यन जो करते हैं उस समुदाय को ही अगाड़िया कहते हैं, या कर्नाटक के परंपरागत रेशम बुनकर के जो समुदाय है उसको अगाड़िया बोलते हैं, या गुजरात के परंपरागत लवण पटल श्रमिक को ये अगाड़िया कहते हैं। कहने का मतलब इसमें से चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन आपको छांटना है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, गुजरात का परंपरागत लवण पटल श्रमिक क्या कहलाते जो समुदाय है वो जो जो आपके ये कच्छ वाला रीजन है, यहाँ पे आपका पूरा साल्टी एरिया है, तो ये जो एरिया में जो श्रमिक रहते हैं, जो लवण यानी कि जो नमक बनाते हैं, आपने सुना भी होगा कि गांधी जी नमक बनाए थे गुजरात में, ठीक है, साबरमती के जो आश्रम से निकले थे और समुद्र के किनारे जाकर उन्होंने नमक बनाया था। तो ये जो नमक वाला क्षेत्र है वहाँ पे जो समुदाय में जो कुछ श्रमिक रहते हैं उसको क्या कहा गया है, अगाड़िया कहा गया है, ठीक है, उनको क्या कहा गया, अगाड़िया। अब याद कैसे करेंगे कि अगाड़िया जो लवण क्षेत्र में जो रहने वाले श्रमिक हैं उनको कहते हैं। देखिए, अगर कोई भी चीज़ बनाते हैं, कोई भी सब्जी वगैरह बनाते हैं तो सबसे आगे किसका स्थान होता है, नमक का होता है। आप कितना भी किसी भी चीज़ का सब्जी बना लें, जब तक नमक नहीं है पूरा सब्जी आपका बेकार हो जाएगा, चाहे तो करोड़ों का आप सब्जी बना लें। और अगर आपने नमक नहीं दिया तो यानी कि सबसे आगे नमक का स्थान होता है, कोई भी सब्जी बना ले, ठीक है, या कोई भी चीज़ बना ले जो कि नमकीन होता है।
अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, ओराव जनजाति किस राज्य से संबंधित है? अब देखिए ओराव जनजाति है, एक बर्ड होता है ओरा। ओरा मतलब कि अगर हम बिहार या यूपी में रहते हैं तो ओरा मतलब कि उसका को हम लोग क्या बोलते हैं, देहाती भाषा में ओरा बोलते हैं। तो हम लोग देहाती भाषा में यूपी बिहार में ज़्यादातर ये बिहार में बोला जाता है और बिहार से ही सटा झारखंड है। यहाँ पे अगर बिहार नहीं रहेंगे तो आपके झारखंड ऑप्शन तो टिक मार नहीं सकते हैं। तो जो ओराव जनजाति है वो कहाँ की है? झारखंड की है, ठीक है। ओरा जो एक बर्ड है, ओरा मतलब होता है, कभी हम लोग आपस में क्या कहते हैं कि ओरा नहीं देना चाहिए, मतलब ओरा नहीं दिया, ठीक है। ओरा मतलब कि उसको नहीं दिया, ये वर्ड हम लोग यूज करते हैं, उसको मतलब ओरा हम लोग बोलते हैं। तो ओरा हम लोग बोलते हैं यानी कि बिहार के लोग बोलते हैं और बिहार से ही झारखंड बना है, तो यानी कि झारखंड का ये जनजाति है ओरा, ठीक है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़े, आबो। आबो मतलब कि ऐसा कह रहा है कि जिससे कि आने की बोल रहा है ना। देखिए हम लोग जहाँ पे रहते हैं, जैसे रहते हैं, उसी से हम सराउंडिंग से हम रिलेट करके चीज़ों को याद करेंगे। आबो जनजाति यानी कि आने की बात कर रहा है, तो किसको बोलेगा आने की? अगर दो चार लोग रह रहे होंगे, दो चार लोग एक साथ रह रहे होंगे और उसमें असमानता फैल गई, यानी कि किसी की बात को आ, मतलब कोई बुरा मान गया, तो जो थर्ड पर्सन है इधर बैठा हुआ वो कहेगा कि आवो मेरे पास आ जाओ, ठीक है, आवो मेरे पास आ जाओ, अगर तुम लोग में झगड़ा किसी का हो गया है तो मेरे पास आके रहो, ठीक है। या रूम में, या मतलब होता है ना कि झगड़ा वगैरह होता है तो रूममेट चेंज हो जाता है, तो इसी तरीके से आवो मतलब कि असमानता फैल गई इन लोगों में, तो एक बंदा कह रहा है आवो मेरे पास। तो इस तरह से हम याद रखेंगे कि जो आबो जनजाति है वो असम की है, ठीक है। देखिए आप अपने तरीके से भी चीज़ों को याद कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि किसी दूसरे के मुंह से सुना हुआ चीज़ ज़्यादा याद रहती है ना, तो इसलिए मुझे लग रहा है कि अगर इस तरह से आप पढ़ेंगे तो आपको चीज़ें याद आएगी। हालांकि ये आप अपने तरीके से भी याद रख सकते हैं, लेकिन ये सब थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है, याद नहीं होता है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय जलमार्ग कौन सा है? देखिए जलमार्ग बहुत कम ही है। जलमार्ग क्या होते हैं कि जिससे कि हम नौका के थ्रू एक स्थान से दूसरे स्थान चले जाते हैं। एक डिफाइन किया गया है कि ये नेशनल वाटरवे है। तो जो हल्दिया जो कि आपके पश्चिम बंगाल में है और प्रयागराज जो कि आपके यूपी में है, वो जो नेशनल वाटर मार्ग है वो सबसे लंबा है, यानी कि जो पहला राष्ट्रीय जल मार्ग है वही सबसे लंबा है, ठीक है। कहाँ से कहाँ तक है ये मैंने आपको बता दिया। अच्छा, आ, जो एयरलाइंस की बात की जाए तो सरकारी एयरलाइंस में दो एयरलाइंस हैं, एक इंडियन जो एयरलाइंस है और एक है एयर इंडिया। अब दोनों में डिफरेंस आपको तो पता है कि एयर इंडियन एयरलाइंस जो अपना परिवहन मतलब वो स्थापित कर रखी है वो देश के अंदर ही है, कभी-कभी ये नेपाल और ये छोटे-मोटे जो देश हैं पड़ोसी के वहाँ तक जाती है, लेकिन इसका मेन उद्देश्य क्या है कि जो इंटरनल जो परिवहन है उसको मेंटेन करना, यानी कि अगर आप दिल्ली से बेंगलोर जा रहे हैं तो इंडियन एयरलाइंस के थ्रू जाएंगे, ठीक है। लेकिन अगर आप दिल्ली से बैंकॉक जा रहे हैं या आप कहीं और जा रहे हैं, न्यूयॉर्क जा रहे हैं, तो यानी कि विदेश की यात्रा आपको एयर इंडिया कराता है। हालांकि प्राइवेट की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, प्राइवेट भी कराते हैं, लेकिन अगर सरकारी हम एयरलाइंस की बात करें तो अगर देश के अंदर की बात करें परिवहन के लिए कौन जिम्मेदारी लेता है, इंडियन एयरलाइंस, और देश से बाहर यानी कि विदेश के लिए एयर इंडिया। अब पूछा क्या जाता है कि दोनों एयरलाइंस का मुख्यालय कहाँ है, तो देखिए अगर हम उड़ने की बात करते हैं तो हर कोई चाहता है कि सेंटर में जाए उड़ते हुए, ठीक है, यानी कि दिल्ली में जाए, तो दोनों का जो मुख्यालय है वो दिल्ली होगा, ठीक है। ध्यान दीजिएगा जो दोनों एयरलाइंस सरकारी एयरलाइंस है वो अलग बातें हैं कि अब इसको बेचने के आ, मतलब कि नौबत आ रही है, क्योंकि इसका मुनाफा हो ही नहीं रहा है, ठीक है। वो अलग बात है कि क्या-क्या चीज़ बिकेगी, वो भविष्य की बात है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, बटेश्वर मंदिर कहाँ पे स्थित है? देखिए बटेश्वर मंदिर कहाँ पे स्थित है? एमपी में, यानी कि मध्य प्रदेश में। याद कैसे करेंगे? अगर कोई भी चीज़ बट रहा होता है, अगर कोई भी आदमी कुछ बांट रहा होता है तो देखेंगे कि चारों तरफ भीड़ लग जाती है लेने के लिए, ठीक है। तो यानी कि वो जो बांट रहा है वो मध्य में आ जाता है, ठीक है, चारों तरफ भीड़ लग जाती है। तो इस तरह से हम याद करेंगे कि बटेश्वर मंदिर कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में, ठीक है, आसानी से याद हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है, धूमकेतु किसके आसपास घूम रहे चमकदार आकाशीय पिंड है? देखिए धूमकेतु क्या होता है, आ, एक प्रकार का आप कह सकते हैं कि छोटा सा एस्टेरॉयड टाइप का होता है, ठीक है, एक गैसों का गोला होता है, ठीक है, और इसका जो पूंछ होता है वो सूर्य से दूर होता है। और ये जो धूमकेतु होता है वो किसके चारों ओर घूम रहा होता है? ये आपके ऑप्शन दे रखे हैं, सूर्य, पृथ्वी, चंद्रमा, ये सब आपके ऑप्शन रहेंगे, शुक्र ग्रह दिए रहेंगे। तो ये जो आपके धूमकेतु होता है वो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा रहा होता है। अब पूरा पृथ्वी, पूरा ग्रह, पूरा उपग्रह सब सूर्य के चक्कर लगा रहे हैं, तो ऑब्वियस है ये आपका धूमकेतु यानी कि घूमकेतु, आप इसको याद रखिए, घूम रहा है, किसके चारों तरफ घूम रहा है? ऑब्वियस है सब अगर सूर्य के चारों ओर घूम रहे हैं तो ये भी आपके धूमकेतु भी घूम रहे हैं, किसके चारों ओर? सूर्य के चारों ओर। तो आशा करते हैं जितने भी क्वेश्चन आज मैंने आपको कराए आसानी से हो, याद हो गए होंगे, क्योंकि इसमें कुछ लफड़ा तो है नहीं। जितने भी छोटे मोटे क्वेश्चन थे उसको मैंने आपको ट्रिक से याद करवा दिए। तो इसी तरह से बने रहिएगा चैनल के साथ। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।